हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy organic chemistry fourth semester में unit number 3 heterocyclic compound, जिसमें हमने लेक्चर नंबर 1 में देखा था इसका nomenclature and classification. Lecture number 2 में हमने देखा था पायरोल की synthesis, reaction, medicinal use. Lecture number 3 हमने फ्यूरेन के ऊपर किया था और आज लेक्चर नंबर 4 में हम thiophene की structure, synthesis, reaction, medicinal use, resonance सब कुछ कवर करने वाले हैं। तो आज का आपका लेक्चर है thiophene के ऊपर और लेक्चर जो है काफ़ी ज़्यादा important है, तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, ठीक है। आज हम देखेंगे thiophene की कुंडली पूरी।
अगर आपको और वीडियोस देखनी है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स डाउनलोड करने हैं, तो मैंने टेलीग्राम की या फिर वेबसाइट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं thiophene को, ठीक है। thiophene के बारे में आपको स्टार्टिंग में क्या लिखना है, सबसे पहले आपको स्ट्रक्चर याद होनी चाहिए thiophene की। तो देखो thiophene की स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है, यहाँ पर आपका कार्बन, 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 कार्बन और एक सल्फर है, ठीक है। तो यहाँ पे 4 तो कार्बन है और एक यहाँ पर ये सल्फर है, ठीक। तो जो सल्फर है ना यहाँ पर, ये एज ए हेटेरो एटम है, क्योंकि 4 तो कार्बन सिमिलर है, वो तो होमो हो गए, पर यहाँ पे जो सल्फर है ना वो हेटेरो एटम है। तो आपको क्या लिखना है कि ये 5 मेंबर है, ठीक है, क्योंकि 1 2 3 4 और ये 5, 4 कार्बन एक sulphur. It is 5 member heterocyclic compound containing sulphur as a hetero atom. ये 5 मेंबर की हेटेरोसाइक्लिक रिंग है जिसमें जो सल्फर है वो हेटेरो एटम है। और अगर मैं चाहूँ तो इस स्ट्रक्चर को इस तरह से भी लिख सकता हूँ। ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे जो कार्बन है वो मैंने ओपन करके लिख दिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कार्बन, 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 ये देखो डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और लास्ट में सल्फर, और सल्फर के साथ लोन पेयर अटैच है, ठीक है। अब देखो इस स्ट्रक्चर को, thiophene के स्ट्रक्चर को डिस्कवर किया था विक्टर मेयर ने। 1882 में विक्टर मेयर भाई साहब ने thiophene की स्ट्रक्चर को डिस्कवर किया था। तो डिस्कवर किसने किया था? विक्टर मेयर ने 1882 में। तो thiophene का केमिकल फॉर्मूला देखते हैं। 1 कार्बन, 2 कार्बन, 3 कार्बन, 4 कार्बन, मतलब सी फोर। एक हाइड्रोजन, 2 हाइड्रोजन, 3 हाइड्रोजन, 4 हाइड्रोजन, मतलब एच फोर।
एक सल्फर, तो सी फोर एच फोर एस ये जो है केमिकल फॉर्मूला हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सी फोर एच फोर एस है ये, ठीक है, सी फोर एच फोर एस ये केमिकल फॉर्मूला हो गया हमारे इसका स्ट्रक्चर का, जिसका नाम है thiophene. अब देखो इसका मॉलिक्यूलर वेट मैं आपको बताऊं तो इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है 84, और यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन होता है वो कार्बन का और सल्फर का दोनों का ही एस पी टू होता है। तो जैसे ही आपको thiophene पूछे आपको क्या क्या बोलना है कि thiophene जो है 5 मेंबर heterocyclic compound है जिसमें सल्फर होता है। फिर आपको ये दोनों स्ट्रक्चर बना के दिखा देनी है। उसके बाद आपको बोलना है जो thiophene है उसको डिस्कवर किया था विक्टर मेयर ने 1882 में। इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, C four H four S, okay, and molecular weight होता है इसका 84, ओके। और यहाँ पे जो हाइब्रिडाइजेशन है कार्बन की हो चाहे सल्फर की हो, दोनों की हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पर एस पी टू होती है। कैसी होती है, एस पी टू। और thiophene जो है एरोमेटिक नेचर का होता है। अब आप बोलोगे सर आपको कैसे पता कि thiophene जो है एरोमेटिक नेचर का होता है, तो देखो यहाँ पर सल्फर के ऊपर है लोन पेयर और ये लोन पेयर जो है रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेंगे और रेजोनेंस में अगर पार्टिसिपेट करेंगे तो एरोमेटिसिटी आएगी। दैट्स वाई thiophene जो है एरोमेटिक नेचर का होता है। तो हमने देखा thiophene के बारे में कि ये 5 मेंबर heterocyclic compound है जिसके पास सल्फर होता है। इसको डिस्कवर किया था विक्टर मेयर ने। इसका केमिकल फॉर्मूला होता है सी फोर एच फोर एस और इसका मोलिकुलर वेट होता है 84। और यहाँ पे जो हाइब्रिडाइजेशन होती है, चाहे कार्बन की देखूं चाहे सल्फर की देखूं, यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन होती है एस पी टू और thiophene जो है एरोमेटिक नेचर का होता है क्योंकि सल्फर के ऊपर लोन पेयर है और लोन पेयर जो है रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेंगे। इस तरह से इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। चलो वन बाय वन रेजोनेंस को देखते हैं। तो देखो thiophene का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सेम है जो अपन ने लास्ट कंपाउंड में देखा था, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे रेजोनेंस होगा, ध्यान से देखना। सबसे पहले ये सल्फर का जो लोन पेयर है ना, ये यहाँ पर आने की कोशिश करेगा, आपको एरो से मैंने दिखा रखा है, ठीक है। और जैसे ही लोन पेयर आएगा ना तो यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, आप देख सकते हैं। और अगर यहाँ बॉन्ड फॉर्म होने वाला है, ये एरो से मैं बता रहा हूँ, अगर यहाँ बॉन्ड फॉर्म होने वाला है तो ये वाला आगे वाला बॉन्ड टूटेगा और ऊपर नेगेटिव चार्ज जनरेट करेगा, क्योंकि सल्फर तो डोनेट कर रहा है, सल्फर तो लोन पेयर दे रहा है, तो देने वाले के ऊपर आएगा पॉजिटिव चार्ज। तो आप देख सकते हैं सेकंड स्ट्रक्चर में इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इसने लोन पेयर दिया फर्स्ट स्ट्रक्चर में देखो एरो से मैंने दिखा रखा है कि इसने लोन पेयर दिया और जब ये लोन पेयर देगा तो वहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है और सल्फर के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ रहा है क्योंकि सल्फर लोन पेयर दे रहा है और आगे जो है डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। और अगर यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा तो ये वाला बॉन्ड जो है टूटेगा। तो मैंने एरो से टूटते हुए दिखा रखा है और आगे जाके नेगेटिव चार्ज जनरेट करा रखा है इस कोने पर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, ध्यान से देखना। ये नेगेटिव चार्ज जो है एक तरह से क्या है, लोन पेयर ही है, और लोन पेयर है तो ये आगे जाके बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा। तो देखो मैंने एरो से दिखा रखा है कि ये आगे जाके बॉन्ड बनाने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पे कुछ बॉन्ड बनेगा इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे आपको बॉन्ड बनता हुआ दिख रहा है, इस तरह से बॉन्ड बनेगा, ठीक। अब अगर यहाँ पे बॉन्ड बनता है तो ये आगे वाला जो बॉन्ड है ये टूटना स्टार्ट होगा, तभी यहाँ पे बॉन्ड बनेगा। तो आप इस स्ट्रक्चर में देख सकते हो कि जब यहाँ पर बॉन्ड बना है, जब इस जगह बॉन्ड बना है तो ये वाला बॉन्ड जो है टूटा है और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आया है। तो इस तरह से नेगेटिव चार्ज आगे जनरेट होता जाएगा और फिर यही नेगेटिव चार्ज जो है वापस देखो यहाँ पर जो ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे डेवलप हुआ, ये यहाँ आके बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा और जब यहाँ बॉन्ड बनेगा तो ये वाला बॉन्ड टूटेगा और यहाँ पे वापस नेगेटिव चार्ज आएगा। तो इस तरह से पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी टोटल हमारे thiophene की। ओके, फ्यूरेन में भी सेम था और thiophene में भी सेम है। thiophene में भी इस तरह से पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपको बनानी है, ठीक है। अब देखो फिजिकल प्रॉपर्टी देख लेते हैं thiophene की। तो thiophene जो है एक कलरलेस लिक्विड है। thiophene जो है इनसॉल्युबल होता है वाटर में, पर मिसिबल होता है। कैसा होता है? मिसिबल होता है पर इनसॉल्युबल है और कलरलेस लिक्विड है, ठीक है। मिसिबल किसके साथ है? मोस्ट ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के साथ ये मिसिबल है, पर वाटर के साथ तो ये इनसॉल्युबल है। Okay, it have an odour about very similar that of benzene. यहाँ पे जो इसकी स्मेल होती है ना, जो इसका ऑर्डर होता है वो बेंजीन से काफ़ी सिमिलर होता है। तो हमने क्या क्या देखा, ये एक कलरलेस लिक्विड है, ये इनसॉल्युबल होता है वाटर में, पर मिसिबल होता है बहुत सारे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के साथ, ठीक है। ये एक कलरलेस लिक्विड है, ठीक है सर। समझ में आ गया कि thiophene जो है एक कलरलेस लिक्विड है, वाटर में इनसॉल्युबल है, मिसिबल है बहुत सारे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के साथ। इसकी जो ऑर्डर है वो बहुत सिमिलरिटी शो करती है बेंजीन के साथ और इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 84 डिग्री सेल्सियस है। ये हमने देखा प्रॉपर्टीज़ ऑफ thiophene. एक बार आप वापस देख लीजिए जूम आउट करके, मैं दिखा देता हूँ। Colourless liquid, insoluble in water, miscible with most of organic solvent. Odour जो है इसकी बेंजीन की तरह है और इसका बॉइलिंग पॉइंट जो है 84 डिग्री सेल्सियस है।
तो ये हमने देखा अभी thiophene का फर्स्ट पार्ट, जिसमें हमने देखा कि ये पांच मेंबर होती है। एक बार मैं आपको ऊपर से दिखा दूं, ये पांच मेंबर है। इसको डिस्कवर किया था विक्टर मेयर ने। केमिकल फॉर्मूला यहाँ पे एस कर लेना आप, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट 84, हाइब्रिडाइजेशन sp2, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने इसकी देखी, ठीक है। उसके बाद हमने इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी देखी। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन की thiophene जो है बनता कैसे है। तो देखो सबसे पहला है सोडियम सक्सीनेट, ये लेबोरेटरी में बनता है। सोडियम सक्सीनेट से हम बना सकते हैं thiophene, ओके। तो फ्रॉम सोडियम सक्सीनेट हम बना सकते हैं thiophene. तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले तो मैं इधर ले लेता हूँ, इसको जूम कर लेता हूँ, ठीक है। अब हम देख रहे हैं method of preparation of thiophene. तो यहाँ पे मैंने लिया sodium succinate, C H two C H two C double O N A C double O N A, मेरे साथ बोलो, C H two C H two C double O N A C double O N A, ये है सोडियम सक्सीनेट। और जब मैं सोडियम सक्सीनेट की रिएक्शन कराऊंगा पी टू एस थ्री के साथ, तो ये क्या है, फॉस्फोरस ट्राइसल्फाइड, ठीक है। पी टू एस थ्री हम क्या बोलेंगे, तीन एस है, मतलब ट्राइसल्फाइड है, तो फॉस्फोरस ट्राइसल्फाइड। तो जब मैं सोडियम सक्सीनेट की रिएक्शन कराऊंगा फॉस्फोरस ट्राइसल्फाइड के साथ, तो आपको प्रोडक्ट बनाना है thiophene, ठीक, इतना सा आपको याद रखना है। तो पहली रिएक्शन होगी सोडियम सक्सीनेट के साथ। सोडियम सक्सीनेट कुछ नहीं है, C S two C S two C double O N A C double O N A, P two S three के साथ जब रिएक्शन कराऊंगा तो हमारा जो thiophene है वो फॉर्म्ड हो जाएगा, ठीक है। अगली रिएक्शन देखते हैं एन ब्यूटेन के साथ। तो देखो यहाँ पर नंबर ऑफ कार्बन से, ठीक है, एन ब्यूटेन के साथ जब मैं रिएक्शन कराऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कार्बन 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 कार्बन, और इन कार्बन की रिएक्शन में फोर एस के साथ करवाऊंगा और यहाँ पे मैं नाम दूंगा साइक्लाइजेशन। इसका मैं क्या कराने वाला हूँ, साइक्लाइजेशन कराने वाला हूँ, साइकिल बनवाने वाला हूँ, ठीक है, in the presence of heat, in the presence of heat. तो एन ब्यूटेन की रिएक्शन जब मैं फोर एस के साथ कराऊंगा तो यहाँ पे होगा साइक्लाइजेशन, और साइक्लाइजेशन का सीधा सा मतलब है कि साइकिल का फॉर्मेशन होगा, तो कुछ इस तरह से साइकिल का फॉर्मेशन होगा। अब आप यहाँ पे देखो फोर एस में से एक एस जो है यहाँ पे आके अटैच हो जाएगा इस तरह से, ये एक सल्फर अटैच हो जाएगा, और जो तीन एस है यहाँ पे आप देखो तीन एस जो है निकल जाएंगे, ठीक है, और हाइड्रोजन भी निकलेंगे, और ये हाइड्रोजन निकलने के बाद यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो आपको तो सीधा सा याद रखना है कि जब मैं एन ब्यूटेन की रिएक्शन कराऊंगा फोर एस के साथ, वहाँ पे होगी साइक्लाइजेशन, और आपको आपका फाइनल प्रोडक्ट बनाना है जो कि है thiophene, जो कि है thiophene. तो हमने देखा सबसे पहले हम बना सकते हैं सोडियम सक्सीनेट के साथ, फिर हम बना सकते हैं एन ब्यूटेन से भी। नाउ थर्ड है paal Knorr synthesis. Paal Knorr synthesis में क्या होता है यहाँ पर देखो, ये जो है hexa two comma five dione, और हमने लास्ट लेक्चर में बात करी थी कि ये कीटोन है, कीटो फॉर्म है, कीटोन है, कीटो फॉर्म है, तो हम कीटो फॉर्म को इनॉल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि ये डबल बॉन्ड ओ जो है इसको जब आप ब्रेक करोगे तो ये सिंगल बॉन्ड ओ रह जाएगा और यहाँ पे हाइड्रोजन आके अटैच हो जाएगा और ये डबल बॉन्ड जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ये जो स्ट्रक्चर बनेगी, जैसे यहाँ पे अब स्ट्रक्चर क्या बनेगी, अगर मैं इसको इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहूँ तो यहाँ पे ओ एच होगा, ये डबल बॉन्ड हटेगा और यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा, ये इनॉल फॉर्म है, ठीक है। तो ये लास्ट लेक्चर की बात है। तो paal knorr synthesis से हम कैसे thiophene बना सकते हैं, देखो paal knorr synthesis में सबसे पहले आपको hexa two comma five dione लेना है, यहाँ पर वही पी टू एस फाइव लेना है और हीट करानी है। जब आप hexa two comma five dione लेंगे और पी टू फाइव से, सॉरी, पी टू एस फाइव से उसकी हीट करवाएंगे तो आपको बनेगा two comma five dimethyl thiophene. देखो ये सेकंड पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप है, ये फिफ्थ पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप है, तो two comma five dimethyl thiophene. इस तरह से आपको paal knorr synthesis में प्रोडक्ट ऑब्टेन्ड होगा। ठीक है सर, समझ में आ गया। paal knorr synthesis कुछ भी नहीं है, hexa two comma five dione लेना है, पी टू एस फाइव के साथ रिएक्शन करानी है, हीट करानी है, बन जाएगा two comma five dimethyl thiophene. ठीक है, now next method of preparation आपको देखते हैं, एसिटाइलिन। तो हम एसिटाइलिन से भी बना सकते हैं। एसिड मतलब ये कार्बन ले लिया हमने दो, ठीक है। आइलिन का मतलब क्या है, आइलिन का मतलब है ट्रिपल बॉन्ड, तो ट्रिपल बॉन्ड लगा दिया। तो एसिटाइलिन से हम कैसे बनाएंगे, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन। जब इसकी रिएक्शन हम एच टू एस से कराएंगे in the presence of A L two O three, मेरे साथ बोलो एसिटाइलिन से हम कैसे thiophene बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने एसिटाइलिन लिख लिया, दो कार्बन बीच में ट्रिपल बॉन्ड ये रहे, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा, एच टू एस की रिएक्शन कराई इसके साथ और ए एल टू ओ थ्री की प्रेजेंस में। तो हमने एसिटाइलिन की रिएक्शन एच टू एस से कराई, किससे कराई, एच टू एस से in the presence of A L two O three, तो बना हमारा thiophene. तो हम कैसे बनाएंगे, एसिटाइलिन की रिएक्शन एच टू एस से कराएंगे in the presence of A L two O three, तो हमारा बनेगा thiophene. क्या बनेगा बेटा, thiophene. ठीक है, तो ये सारी मेथड ऑफ प्रिपरेशन थी, एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूँ आपको। देखो यहाँ पे सबसे पहले हमने देखा था, सबसे पहले हमने देखा था सोडियम सक्सीनेट से, ठीक है, सोडियम सक्सीनेट से हमने thiophene बनाया था। उसके बाद हमने एन ब्यूटेन से thiophene बनाया था, इस तरह से हमने साइक्लाइजेशन करा दिया था, ठीक है।
फिर हमने paal knorr synthesis से thiophene बनाया था, पर आपको पता है कि thiophene के साथ दो मिथाइल ग्रुप भी अटैच है यहाँ पर, तो हम बोलेंगे two comma five di methyl thiophene, ठीक। उसके बाद जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन थी वो थी एसिटाइलिन से, तो हमने दो कार्बन लिए, ट्रिपल बॉन्ड लगाया, उसके बाद इसकी रिएक्शन कराई एच टू एस से in the presence of A L two O three, तो हमारा बन गया thiophene, ठीक है। जब आप इसे रफ कॉपी में प्रैक्टिस करोगे तो आपको आसानी से सारी रिएक्शन बन जाएगी। अब देखो केमिकल रिएक्शन, मतलब हमने जो thiophene बनाया ना, अब उनसे हम कौन-कौन सी रिएक्शन करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको थ्योरी वगैरह लिखनी है रिएक्शन की तो वो काफ़ी इजी होती है। देखो acetylene react with H two S in the presence of A L two O three and form thiophene. वैसे मैंने लिखी हुई है थ्योरी, आपको नोट्स जो है हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे W W dot depth of biology dot com. मैंने उस वेबसाइट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखेंगे केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन का क्या मतलब है कि जो हमने इतनी मेहनत से भी thiophene बनाया, अब वो thiophene जो है कौन-कौन सी केमिकल रिएक्शन देगा, उस thiophene के साथ अब हम क्या कर सकते हैं वो हम देखने वाले हैं। तो देखो सबसे पहला है electrophilic substitution रिएक्शन। यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, नाइट्रेशन, सल्फोनेशन, ठीक है। तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है नाइट्रेशन। तो देखो नाइट्रेशन हम कब से कराते आ रहे हैं, twelfth class, eleventh class, first semester, third semester. तो नाइट्रेशन में कुछ भी नहीं है, जो हमारे पास thiophene है ना, उसमें हम एच एन ओ थ्री की रिएक्शन करवाएंगे और ये एच एन ओ थ्री जो है एन ओ टू जनरेट करके देगा और ये एन ओ टू आपको सेकंड पोजीशन पे अटैच हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप डबल बॉन्ड लगाइए सबसे पहले तो, ठीक है, करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, ठीक है। ये सेम बॉन्ड यहाँ पर भी रहेंगे, ठीक, बस यहाँ पे सेकंड पोजीशन पे एन ओ टू अटैच हो जाता है। तो हम इसको बोलेंगे टू नाइट्रोथायोफिन। क्या बोलेंगे, टू नाइट्रोथायोफिन। तो नाइट्रेशन में सेकंड पोजीशन पे एन ओ टू अटैच करना है और यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट है सल्फोनेशन। सल्फोनेशन में क्या होता है कि हम रिएक्शन कराते हैं thiophene की in the presence of H two S O four, ठीक है। तो क्या होगा, S O three H group जो है जनरेट होगा और ये भी सेकंड पोजीशन पे अटैच होगा, तो हम इसको बोलेंगे टू थायो सल्फ्यूनिक एसिड। क्या बोलेंगे, two thiophene sulphonic acid, okay. चलो तो हमने सल्फोनेशन कराया जिसमें S O three H generate हुआ सेकंड पोजीशन पे, हमने नाइट्रेशन कराया जिसमें एन ओ टू जनरेट हुआ सेकंड पोजीशन पे, ओके।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट रिएक्शन पे, जिसका नाम है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। तो देखो फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन में क्या होता है, एसाइल ग्रुप अटैच होता है। यहाँ पे आपको क्या करना है, S N C L four के साथ रिएक्शन करवानी है thiophene की। thiophene लिया सबसे पहले, फिर ये एसाइल ग्रुप लिया C S three C double bond O C L, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, ये सी एल जो है हाइड्रोजन के साथ भाग जाता है, ये एस सी एल निकल जाता है, और ये जो बचा, क्या बचा अब यहाँ पे, C double bond O C S three, ठीक है, यही बचा। तो ये जो है यहाँ सेकंड पोजीशन पे आके अटैच हो जाता है। बस सिंपल सी एसाइलेशन, कुछ भी नहीं करना, ये सी एल को हटा देना है और जो बचा उसको सेकंड पोजीशन पे अटैच कर देना है, दैट्स इट। बस इतना सा आपको करना है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन में। तो यहाँ पे भी आप एक बात नोटिस कर सकते हैं कि सेकंड पोजीशन पे ही अटैचमेंट हो रही है, ठीक है। हम इसे बोलेंगे टू एसिटाइल thiophene, ठीक। तो चाहे नाइट्रेशन हो, चाहे सल्फोनेशन हो, चाहे फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन हो, जो भी ग्रुप जनरेट होता है वो सेकंड पोजीशन पे आके अटैच होता है। अब देखो क्लोरीनेशन, क्लोरीनेशन में भी आप साफ-साफ देख सकते हैं कि यहाँ पर भी सेकंड पोजीशन पे ही आकर अटैच हो रहा है हमारा क्लोरीन, ठीक। अब मैं कराऊंगा thiophene की रिडक्शन। तो देखो thiophene ले लिया मैंने सबसे पहले, ये रहा, और इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूँ सोडियम या फिर अमोनिया के साथ, और ये जो अमोनिया है ये लिक्विड है, लिक्विड अमोनिया के साथ मैं इसकी रिएक्शन करा रहा हूँ, ठीक। अभी अपन देख रहे हैं रिडक्शन, ठीक। तो जब मैंने thiophene की रिएक्शन कराई, रिडक्शन करवाया, तो रिडक्शन का मतलब होता है डबल बॉन्ड हटाना। तो देखो एक तो इस तरह से हटेगा कि ये वाला बॉन्ड हट जाए और सिर्फ ये प्रोडक्ट रह जाए, ठीक है। और एक इस तरह से होगा कि ये दोनों बॉन्ड हटके एक नया बॉन्ड फॉर्म होगा जो कि यहाँ पर होगा, ठीक है। तो किस किस तरह से होगा, या तो ये वाला बॉन्ड हटा देना आप तो ये कंपाउंड बन जाएगा, या ये दोनों बॉन्ड हटा के यहाँ पे बॉन्ड जोड़ देना तो ये कंपाउंड बन जाएगा। पहला बनेगा टू थायोलिन और दूसरा है थ्री थायोलिन, ठीक है। तो thiophene से टू थायोलिन और थ्री थायोलिन यहाँ पे बन जाएगा। ये रिडक्शन है क्योंकि यहाँ पे बॉन्ड हटाना है, ठीक है, in the presence of liquid ammonia, ठीक है। नाउ एक और रिडक्शन है, एक और तरह से रिडक्शन है, यहाँ पे नहीं दे रखा है एक्चुअली मैंने, ठीक है कोई बात नहीं। एक और रिडक्शन होता है जिसमें सारे बॉन्ड हट जाते हैं, ये जितने भी बॉन्ड है ना, ये वाला, ये वाला, ये सारे बॉन्ड हट जाते हैं और एक नॉर्मल स्ट्रक्चर रह जाती है यहाँ पर सल्फर, इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट की प्रेजेंस में होता है। देखो जितना ज़्यादा अच्छा रिडक्शन होगा उतने ही बॉन्ड गायब हो जाएंगे, और अगर मैं रिएजेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लूँ तो कुछ इस तरह से कंपाउंड बनेगा, ठीक है। तो आपको तो यही ध्यान रख लेना है कि रिडक्शन में क्या होगा कि thiophene है और लिक्विड अमोनिया है, तो इस दो तरह से स्ट्रक्चर बनेगी, ठीक है।
अब चलते हैं medicinal use of thiophene. Thiophene के मेडिसिनल यूज, तो देखो thiophene and its derivative has many pharmaceutical importance, used as a medicine, also used as a anti cancer agent, chemotherapeutic agent, diuretic agent, anti histaminic agent. तो जो मेडिसिनल यूज है ना thiophene के, thiophene जो है एंटी हिस्टामिन और chemotherapeutic, medicine, diuretic, anti cancer, बहुत तरह से काम आता है। ठीक है सर, समझ में आ गया कि जो thiophene होता है वो कीमोथेरेप्टिक एजेंट होता है, मेडिसिन की तरह काम आता है, एंटी कैंसर एजेंट होता है, डायूरेटिक होता है, एंटी हिस्टामिक होता है, ये सारे एजेंट जो है thiophene होते हैं। ठीक है, साथ ही साथ thiophene जो है सिडेटिव भी है, हिप्नोटिक भी है, एंटी कन्वल्जेंट में भी काम आता है और एंटी जाइलोटिक इफेक्ट भी होता है इसका। ठीक है, तो सिडेटिव हिप्नोटिक तो आप मेडिसिनल में अच्छे से पढ़ोगे, मैं पढ़ाऊंगा आपको। और कुछ ड्रग्स होती है जो thiophene की डेरिवेटिव होती है, जैसे सेफेलोथिन। ठीक है, तो ये काम, काम आती है एंटी माइक्रोबियल एजेंट में काम आती है। तो आपको तीन चार ड्रग याद रखनी है, जैसे ये दे रखी है मैंने, सेफेलोथिन, टीएमिडिन। टीएमिडिन क्या होती है? एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग होती है। ठीक है, ये एंटी कैंसर है। तो इस तरह से आपको नाम नाम याद रखना है और इसके फंक्शन याद रखने हैं कि दो नंबर में भी पूछा जा सकता है अलग से कि thiophene के मेडिसिनल यूज़ बताओ, और जब बड़ा क्वेश्चन बनता है पाँच नंबर का तो आपको thiophene पूरा ही बताना होता है। ठीक है, तो thiophene में आप एंटी कैंसर बता सकते हो, डायूरेटिक बता सकते हो, एंटीहिस्टामिक बता सकते हो, कीमोथेरेप्टिक, मेडिसिनल यूज़ भी है इसका। फिर आप इसके कुछ ड्रग्स बता रख सकते हो, जैसे सेफेनोथेलिन जो कि एंटी माइक्रोबियल है। ठीक है, ये भी एंटी माइक्रोबियल है और ये भी है। ठीक, और अब चलते हैं अपन आ, कि thiophene के कुछ डेरिवेटिव है जो कि पेस्टिसाइड में भी काम आते हैं। ठीक है, तो thiophene derivative are also used as a pesticide. ये था आज का आपका लेक्चर thiophene के ऊपर। नेक्स्ट लेक्चर में हम ये टॉपिक कवर करने वाले हैं, relative aromaticity and reactivity of pyrrole, furan and thiophene. ठीक है, एरोमेटिसिटी देखेंगे और रिएक्टिविटी देखेंगे पायरोल की, फ्यूरेन की और thiophene की। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक में। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं तो मैंने वेबसाइट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको और लेक्चर देखने हैं ऑर्गेनिक के तो प्लेलिस्ट की लिंक भी मैंने इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। और अगर किसी का भाई बंधु NEET की प्रिपरेशन कर रहा है तो मैंने biology class eleven twelfth, chemistry class eleven twelfth की क्विक रिवीजन सीरीज साथ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा रखी है और हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ मैं कि हाँ क्वेश्चन पुटअप होगा उससे NEET में, तो आप इस चैनल को उनको सजेस्ट कर सकते हैं। ये चैनल class 10th की साइंस के लिए भी है, तो बने रहिए, जुड़े रहिए, देखते रहिए depth of biology. Have a nice day, thank you.